हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? मेरे चैनल में आपका स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन जो टॉफ़ी वाला डिज़ाइन है, जो बच्चों के स्वेटर में बहुत ही अच्छा लगता है। वैसे आप ladies cardigan, gent sweater, ladies half jacket किसी में भी डाल सकते हैं। बनाने में बहुत ही आसान है और देखने में बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। और मैं बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगी इस डिज़ाइन को। देखिए कैसे बनता है ये डिज़ाइन। देखिए फ्रेंड्स, पहला फंदा हम एज वाला ऐसे उतार लेंगे, दो फंदे उल्टे और पांच फंदे सीधे। दो फंदे उल्टे, पांच फंदे सीधे। इसी तरह से हम ये पूरी सिलाई अपनी बना लेंगे। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें सात के मल्टीपल से फंदे लेने होते हैं और दो फंदा एक्स्ट्रा लेते हैं। देखिए, दो फंदे जो हमारे आगे उल्टे हैं वो पीछे सीधे हो जाएंगे, पांच फंदे जो आगे सीधे हैं वो उल्टे हो जाएंगे। जैसे फंदा दिखता है वैसे ही बना लेंगे। जैसे जो सीधे दिख रहे हैं पीछे वो हम सीधे बना लेंगे और जो उल्टे दिख रहे हैं वो फंदे हम उल्टे बना लेंगे। इसी तरह से हम अपनी छः सिलाइयाँ कंप्लीट कर लेंगे। अभी हमारी दो सिलाई और आगे करके मैं बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, छः सिलाई कंप्लीट होने के बाद जब हमारी उल्टी सिलाई आती है तो उल्टी सिलाई में हमें कैसे बनाना है। देखिए, सीधे फंदे हम सीधे ही बना लेंगे, दो जो हमारे फ्रंट लुक पे उल्टे हैं। अब जो हमारे उल्टे फंदे हैं उन पर हम डबल लपेट करते हुए पांचों फंदों को बना लेंगे। देखिए इस तरीके से पांचों फंदों पर डबल लपेट किया, फिर से अपने दो सीधे फंदे बनाए, फिर उल्टे फंदों पर फिर वही हमें करना है, डबल लपेट करना है पांचों फंदों पर।
देखिए इस तरीके से सभी पांच फंदों पर हम अपना डबल लपेट कर लेंगे धागे से। दो फंदे सीधे, फिर से उल्टे फंदों पर डबल लपेट। पूरी सिलाई को हम ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें सात फंदों के मल्टीपल से फंदे लेने होते हैं। देखिए इस तरीके से अब हमें इस डिज़ाइन को कैसे बनाना है। देखिए पहला फंदा हम ऐसे ही बुन लेंगे और दो अपने उल्टे फंदे बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इन पांचों फंदों को आपने इनका लपेट जो है उतार लेना है। ये देखिए पांच फंदे हैं। अब आपको दो फंदे ऐसे अलग कर लेने हैं, बिल, बिल्कुल उनको अभी आपको नहीं छेड़ना है। दो फंदे, अब तीन फंदे। देखिए ये जो हमारे तीन फंदे हैं इन दो को हम साइड में ही रखेंगे ऐसे। तो ऐसी सिलाई डाल के इनका रुख बदलना है ऐसे। देखिए ये फंदे ऐसे हैं हमारी सिलाई में, ऐसे। तो इनको हमें तीन का जो ऐसे पलटना है इनको सिलाई में ऐसे। फिर से जो दो फंदे हमारे हैं वो दो फंदे और ये वाले तीन फंदे इसी रुख के पलटे पलटे, जैसे हमने इनका जो रुख है वो चेंज किया है। ये देखिए ये हमारे पांच फंदे हैं। अब इन पांचों को हम एक साथ सिलाई में डाल लेंगे, धागा पीछे रखेंगे और पांचों को एक साथ सिलाई में डाल लेंगे। देखिए एक धागा बुना, फिर धागे को आगे किया, फिर उसी जगह से दोबारा सिलाई डाली, फिर एक और फंदा बुना। तो अब हमारे एक बार में दो फंदे आए हैं, तो दो और एक पहला तीन हो गए। फिर से अब हमने धागा आगे किया, फिर से अब सिलाई इसमें से बाहर फंदा निकाला, तो अब की बार हमारे दो फंदे आए। तो तीन बार में हमारे पांच फंदे अपने कंप्लीट हो गए। और हम अब धागा आगे करते हुए इसको दो फंदे उल्टे बना लेंगे, फिर से वही प्रोसीजर। देखिए पांचों फंदों को हम ऐसे निकाल लेंगे, दो फंदों को बिल्कुल अलग कर लेंगे। ये देखिए पांच फंदे हैं हमारी सिलाई में, जो तीन फंदे हैं उनका हमें रुख चेंज करना है। देखिए ये जो फंदे हैं इनका हमें रुख चेंज करना है। जैसे सिलाई में ऐसे डाला और ऐसे छोड़ दिया सिलाई, और उसके बाद इन तीन फंदों को उस सिलाई में डाल लेंगे। अब ये पांच फंदे हमारे एक साथ हो जाएंगे और यहाँ से हमने धागा पीछे किया, एक फंदा निकाला, दूसरी बार में हमारे दो फंदे निकल कर आते हैं। ये देखिए फिर से धागा आगे किया, फिर हमने यहाँ से सिलाई डाली और ये देखिए इस तरह से ये हमारा टॉफ़ी का डिज़ाइन बन के आता है। बहुत सुंदर, बनाने में बहुत ही आसान है और देखने में बहुत ही सुंदर डिज़ाइन। देखिए पांच फंदे दो इधर कर लेंगे और तीन फंदों का हम रुख बदल देंगे। देखिए इस तरीके से हमने इनका रुख बदला और फिर अपनी उसी सिलाई में वापस डाला और पांचों को एक साथ, एक, दो और तीन, तीन बार में हमारा पूरे फंदे आ गए। देखिए फ्रेंड्स इस तरह से इसका लुक दिखाई देता है। अब उल्टी सिलाई हमें कैसे बनानी है, देखिए उल्टी सिलाई पहला फंदा ऐसे उतार लेंगे, दो सीधे फंदे बना लेंगे। अब इन्हें हम एक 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 करके अपने पांच फंदों को उल्टा ही बुनेंगे। फिर धागा पीछे अपने सीधे फंदे बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। हमारे पांच फंदे जो पहले थे वो पांच ही हो गए, सीधा, और फिर से अपना पांच फंदे, दो फंदे सीधे, पीछे से लुक इस तरह से दिखाई देता है और आगे से इस तरह से। देखिए फ्रेंड्स, बहुत सुंदर बन के आया है डिज़ाइन। टॉफ़ी की तरह दिखता है ये डिज़ाइन, बहुत सुंदर लगता है। आप किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। कैसी लगी मेरी आज की वीडियो और कैसा लगा डिज़ाइन बताना। फिर मिलते हैं किसी नई और अच्छी वीडियो के साथ।